असंभव सी लग रही गुजराट टाइटन्स की जीत के बाद रासित खान के दिवाने हो गए कफ्तान सुब्मन गिल। मुकाबला आखरी ओवर तक चला सासे रोग जिने वाला ये मुकाबला था और रासित खान ने चमतकार करते वे मुकाबला जिता दिया गुजराट टाइटन्स को एक बड़ा सा स्कोर बनाया था उन्होंने 196 रन बनाये थे और गुजराट टाइटन्स ने साथ विकेट खोकर इस लक्षे को हासिल कर लिया जहांपर कप्तान सुब्मन गिल ने भी कप्तानी फारी खेलते वे 44 गिंदों में 72 रन बनाये उन्होंने अपनी पारी में 64 के दो भी लगाए इस दोरान सुब्मन गिल का स्ट्राइक रेट 163 264 का रहा मुकाबले के बाद सुब्मन गिल ने मैच विनिंग नौक खिलने माले रासिद खान की जंकर तारीब की है उन्होंने अपने बयान में कहा ये एक सांदार मुकाबला था मैंने तो उमीद छोड़ दी लेकिन रासिद भाई ने इसे फिनिस कर दिया वो एक बेहतरिन क्रिकेटर है और उन्हें बहुत अच्छी समझ है कि किस तरीके से मुकाबले को फिनिस किया जाता है ये बहुत अच्छा मैस था हमने एक बार फिर से मुकाबले में कमबैक किया अब हमारा फोकस है इस विनिं बहुत मुस्किल है पर तारीफ करनी होगी आखिर के बल्लेबाजों की राहुल तेवटिया ने बहुत अच्छी बल्लेबाजी की साहरुक ने भी अच्छी पारी खेली पर मैं रासिद खान की जितनी तारीफ करूं उतनी कम है दोस्तों गुजराट टाइटन्स के कफ्तान सु सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलिएगा धन्यवाद